इस टूड़ एम सिखेंगे रेखिक सा सम्मद। अदरू है क्थी कालप्रेशन तो कालप्रेशन की मै्थर के लिए मिने दू फॉर्मणली रैट्ड McG heo एक पुनाग के लिए मैंने formula लिखा हुआ है और ऐसे मैंने एक अप पुनाग के लिए formula लिखा हुआ है तो apply कौन साग का होगा तो जब x-bar और y-bar पुनाग में होगा तो हमें यह formula अपलाए करना है और जब x-bar और y-bar अब मुनाग में तो हमें यह formula हम लए करना है तो चलिए एक sums डारिक लिए हम सीखते हैं तो अगरणी में एक sums लिखा हुआ है जो ऐसे 2.2 का sums है तो यहाँ पर x और y ऐसे 2 चर्द ही हुए उनकी सारी value में रैड़ डाउन की हुए तो सबस्से बिला में क्या निकाला पड़ता है x-bar और y-bar निकाला होता तो यहाँ पर तो sigma x का जो है total हो मिने write down किया और divide by n, n में सोलता है जिकनी value यहाँ बर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 value तो divide का number 167 मिला, वैसे y, तो y का total मिने write down किया and divide by 7, तो इसका y बाद मिला 168 इस दोनों देखो कैसे, दोनों के दोनों क्या है यहाँ पर पूना के तो आगे table की बात करते हैं कौन सा table बनाना चाहिए तो आगे table बनाएगा x minus x bar का table तो पहले इसको solve कैसे करते हैं, तो आप x bar अलेड हमको मिला है 167 होगो, वैं write down कर देना है, मिन्स x में से 167 माइनस करना होगा हमे तो देखो value कैसे find out होगी, 127 minus 167 प्लस का 3 आएगा, 169 में से माइनस करेंगे तो प्लस का 2 आएगा, 168 में से माइनस करेंगे 167 में से माइनस करेंगे तो 0, 166 में से माइनस 1, 165 में से माइनस करेंगे तो माइनस 2, 164 में से माइनस करेंगे तो माइनस 3 आएगा तो यह जदा रखिए गा जो भी X में सगर का ज़ो जो टोडल करेंगे यह जो जी रो उने वाला है क्योंकि आपे जो मीन लिया है मात्य वही पूरा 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 भी डोलगी हैं तो और जीरो आना ही जही है तो हम पर करेंगे y लिग देंगे 168 वाय में से ya 172 minus 168 तो आपर प्लस का 4 168 minus 168 0 170 में से minus करेंगे तो 2 168 में से minus करेंगे 0 165 में से minus 3 minus 1 minus 2 तो इसका पी टूल किना आना जीए 0 याना जीए चेक आउट करेंगे 4 plus 2 plus 6 हो गया 3 1 and 2 minus 6 तो कितना हो गया आपर जीए लो हो गे तो 3 4 तो यहां पर होगो तो यहां पर होग जाएगा तो 2 into 0 zero 1 into 2 to 0 । 1 into 2 2 0 minus 1 plus हो जाएगा 3 2 into 1 1 3 into 2 6 हो जाएगा इसका भी आपर होगो टोटल करना होगो total लाएगा 25 अब यहां लिखा है एक्स मैस एक्स बार का स्कोर जो हमने आप माइनिस करके find out किया गया है उसका हमें स्क्वेर करना होगा तो 3 का स्क्वेर 9 2 का 4 1 0 1 4 & 9 तो इसका भी हमें सेंटिशन टूटल करना होगा तो टूटल करना ही मिलेगा 1 sorry 28 मिलेगा टूटल यहां बात का तो वाइमास वाइबर का स्क्वेर तो यह से करना है जो वाइमास वाइबर मिला है उसका में स्क्वेर कर देना है तो 16 0 2 का 4 0 का 0 3 का 9 1 2 का 4 टूटल कर देंगे तो मिल जाएगा 34 तो इससे टेवल होगा हमारा अब बात करते हैं फॉर्मूल एगी तो फॉर्मूला अपलाए करना है हमारा पूरां का फॉर्मूला में अपलाए करना है जो फॉर्मूला है सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार य बार एन अपस में फर्स्ट अंडरूट में सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वार है और second under root में sigma y-y bar का square है तो पहला जो है वो value किसलिए है आपर दोनों का जो इंटू की आगा है आपस में उसकी value कि लिखना है मतले है आप 25 आएगा एन अपों में under root में कौन सा है? x-x bar का square means यापर 28 under root में लिखा जाएगा, ओके? second is y-y bar का square total is 34 तो अब क्या करना हमें यहाँ पर दोनों का आपस में हमें into कर देना होगा और उसके बाद one time हमें यहाँ पर under root निकालना होगा तो पहले into करेंगे आपस में तो मिलेगा 952 अब यहाँ आपर हम उसका under root ले लेंगे तो यहाँ पर मिलेगा point में 30.8544 हम final हम divide करेंगे तो final answer में जाएगा 0.81 जो हमारे यहाँ पर बन जाएगा सरसंबन 0.81 तो ऐसे solve होगा जब answer x bar और y bar का पूना कमाएगा तो यह table में बनाना होगा और यह formula में apply करना होगा